गुड मॉर्निंग बच्चों। How are you okay चलिए तो आज हम स्टार्ट करते हैं अपना आज का वर्क। डेट है आज आपकी 27 अप्रैल और क्लास है आपकी फर्स्ट सब्जेक्ट है इंग्लिश और डे है आपका मंडे। तो हम आज स्टार्ट करते हैं आपका वर्क यहाँ से स्पेलिंग मेकिंग। हमने स्पेलिंग मेकिंग पहले टू वीडियोस में कर चुकी हैं, क से ज्ञा तक। तो वहीं से ही उन्हीं में से हम कुछ शब्द बनाए हैं और उनका आपको इंग्लिश बनानी है। जैसे मैंने यहाँ लिख दिया है अब, जग, कहर, गगन, कटर, मटर, अजगर, कर्मठ, बस, बरगद, टमटम, झटपट, मरहम। ये इस तरीके से मैंने आपके लिए शब्द लिख दिए हैं। इनकी आपको इंग्लिश बनानी है। इंग्लिश कैसे बनानी है? जैसे अ अ से बनता है ए और ब ब से बनता है बी, तो अ ब ए बी। जग, जे ए जी, जे ए जी, तो यहाँ आपका जे ए जी हो जाएगा। इसी तरीके से आपको पूरी ये यहाँ से यहाँ तक बनानी है। सेकंड टॉपिक है आपका write about yourself five lines. यहाँ आपको अपने बारे में लिखनी है फाइव लाइंस, अपना इंट्रोडक्शन देना है इसमें। तो ये देखिए मैंने यहाँ एक्सप्लेनेशन दिया है आपके लिए। जैसे कब, तो के ए बी, क से के ए और ब से बी, और लास्ट में जो हमारा हर लेटर के साथ जो ए आता है वो हमें लास्ट में नहीं लगाना है, स्टार्टिंग में और मिडिल में लगाना है। अब जब आ की मात्रा आएगी तब यहाँ पर ए लास्ट में आएगा, आ की मात्रा नहीं आएगी तो यहाँ ए लास्ट में नहीं आएगा। अब जैसे ये देखिए र बर्ड, तो र आर ए ब बी ए ड डी, ए नहीं लगाया है मैंने, ये ध्यान दें। ऐसे ही अ र हर, तो अरहर मैंने दिखा, देखिए ये लिखा है अ से ए, र से आर ए, ह से एच ए और र से आर, यहाँ भी आर ए नहीं है आर. तो इसी तरीके से आपको ये जो आपका ऊपर स्पेलिंग वर्क मेकिंग का वर्क है ये आपको कंप्लीट करना है। नेक्स्ट टॉपिक आपका था इंट्रोडक्शन। मैं इसको आपको हेल्प दे रही हूँ, इसमें आपको कंप्लीट आप, आप ही को करना है। ये देखिए my name is, first आप फर्स्ट लाइन आपको क्या लिखनी है, माय नेम इज, आपका नेम क्या है। I am अब आप क्या हो, बॉय हो या गर्ल हो, I am a boy या गर्ल। I am कितने ईयर्स ओल्ड के हो, तो six years old, seven years old, जो जितने ईयर्स का है वो यहाँ पर आपको लिखना है। नेक्स्ट आपका है आई स्टडी इन क्लास, आप स्टडी करते हो क्लास में, किस क्लास में स्टडी करते हो वो यहाँ लिखनी है। और लास्ट है आपका आई लिव इन, यहाँ पर अपने गांव का नाम लिखना है कि मैं यहाँ पर रहता हूँ, मैं बिसावर में रहता हूँ या नंदूगढ़ी में रहता हूँ, जैसे भी जहाँ भी आपका जो भी गांव का नेम है वो यहाँ पर लिखना है। तो बेटा ये आज आपका होमवर्क है, इसको आप अच्छी सुंदर राइटिंग में कंप्लीट करें। जब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।